हेलो किसान बाइयों नमस्कार मैं हूँ एलार चोधरी आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खेती डिस्कावरी 29 तो जैसे किसान बाइयों आपको पता ही है कि मारी एक सीरीच चल रही है इंसेक्टिस हर फॉर्मलेशन के उपर जिसके तहत हम जो बोटलों के उपर पे खेती करते हैं और हमें ये जान लेना बहुत जरूरी है जब तक इसकी प्रोपर हमें जानकारी नहीं होगी तब तक हम खेती में नुकसान करते रहेंगे हमारा फाइदा होने वाला है नहीं पूरी जानकारी होने के साथ हम इसका पूरा पूरा फाइदा वैलाब ले सकते है बहुत बार देखते हैं कि हम दवाईयों का खेत में छिटकाव करते हैं लेकिन कुछ दो तिन जब chemicals mix कर देते हैं तो हमें कई बार result नहीं आता कई बार हमारा नुकसान भी हो जाता है और उसका जो नुकसान होने की जो वज़य है हम company या technical को मानते हैं इसलिए इसकी विस्तारपूर्वक जानकारी लेनी हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाती है तो आरेडि हम तीन formulation पर वीडियो बना चुके हैं part 1 EC, part 2 SC, part 3 SG और आज जो वीडियो चल रही है ये part 4 है WP तो क्षान भाईयों आज बात करेंगे part 4 की यानिके insecticide formulation WP की इसकी insecticide formulation होत यह कई परकार में आता है जैसे Blightox, M45, Atrazine, Clodina, Topic, Metzolpossal Prime जो एलगरीप होती है यानि कि हर्भी side में भी आता है फंगी side में भी आता है यानि कि यह कई तरह की forms में आता है अगर आप हर्भी side की दवा का छिटकाव करें तो हर्भी side के अंदर हर्भी side ही mix करें कोई और mix नहीं करें अगर फंगी side करें तो फंगी side के अंदर और कीट नियंतर करने वाली या कोई फंगी side mix कर सकते हैं यह powder form में आता है लेकिन मिहीन powder नहीं होता छोटे छोटे कण होते हैं हर्भी side जो होता है उसका result फास्ट नहीं होता उसका result 7-8 दिन बाद देखने को मिलता है जो फंगी side होता उसका result fast आ जाता है यह गोलन सील होता है थोड़ा time लेता है गुलने के अंदर 1-2 मिनट लेकिन बहुत आसानी से गुल जाता है इसे पानी के अंदर direct नहीं डालना चाहिए यानि किसी अलग पैमाने में लेके इसे अच्छी तरह किसे डंडे या सोटी से अ जमीन के अंदर एक नमी होनी चाहिए यानि कि कुछ दिने का पानी लगा जुरूर हो ज्यादा dry के अंदर इसका result कम आता है खास करके जब हर भी side का इस्तेमाल कर रहे हैं तब नमी होनी जमीन के अंदर बहुत जुरूरी है किसान भाई यह यह थी संबुरुन जानकरी जान क्योंकि गलत इंसेक्टी सेट डालने के वज़े से मारा खेती के अंदर बहुत बार नुकसान हो जाता है इसलिए प्लीज किसान भाई यो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताके हर किसान तक वीडियो पहुंच सके तो मिलते हैं किसान भाई यो कल नेस्ट कीजिए जाते तो जय हिंद बंदे मातरम